आज हम देखेंगे घनमूल से संबंधित कुछ गलतियां। गलती एक, कुछ बच्चे घनमूल यानी Cube Root के संकेत को सही से समझ नहीं पाते और वे दी गई संख्या को तीन से भाग देकर उस संख्या का विभाजन कर देते हैं, जिससे कि उन्हें गलत जवाब प्राप्त होता है। जैसे कि अगर उन्हें 27 का घनमूल ज्ञात करने को कहा जाए तो वे इसे ऐसा लिखते तो हैं, लेकिन वे घनमूल प्राप्त करने के लिए 27 को 3 से विभाजित कर देते हैं। इससे उन्हें 9 यह गलत जवाब प्राप्त होता है। 27 के घनमूल को हल करने के लिए हम 27 का अभाज्य गुणनखंडन यानी प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, जिससे हम 27 को तीन गुणा तीन गुणा तीन यानी कि 3 की तीसरी घात इस प्रकार व्यक्त करते हैं। चूंकि 3 का घन 27 है, इसलिए इसके विपरीत हम कहते हैं कि 27 का घनमूल 3 है, इसलिए सही जवाब है 3। गलती दो, कुछ बच्चे किसी संख्या का घनमूल पता करते समय घनमूल का संकेत सही प्रकार से नहीं लिखते। अक्सर वे घनमूल के चिन्ह में 3 लिखना भूल जाते हैं या उसे लिखना जरूरी नहीं समझते। जैसे 64 का घनमूल वे इस प्रकार लिखते हैं, जो कि गलत है। यह वर्गमूल यानी square root को दर्शाता है। हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि किसी भी संख्या के घनमूल के चिन्ह में 3 भी लिखना जरूरी है। उसी से हमें ज्ञात होता है कि दी संक्रिया एक घनमूल ज्ञात करने की है, वर्गमूल की नहीं। गलती तीन, कुछ बच्चों को घन और घनमूल इन शब्दों में भ्रम या कंफ्यूजन होता है। इस भ्रम के चलते अगर उन्हें घनमूल प्राप्त करने के लिए कहा जाए तो वे घन यानी क्यूब प्राप्त करने की विधि का प्रयोग करते हैं और अगर घन प्राप्त करने के लिए कहा जाए तो घनमूल की विधि का प्रयोग करते हैं। अक्सर ऐसी गलतियां सवाल को जल्दबाजी में हल करते समय होती है। ऐसी गलतियों से बचना चाहिए। तो आज हमने देखी घनमूल से संबंधित कुछ गलतियां।